नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं बहुत ही इम्पोर्टेंट General Knowledge के 10 क्वेश्चंस लेकर आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में केवल General Knowledge के ओनली 10 क्वेश्चंस होंगे, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे सबसे पहले। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो हमारा आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, किस सिंधुकालीन स्थल से एक ईंट पर बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते के पंजों के निशान मिले हैं? किस सिंधुकालीन स्थल से एक ईंट पर बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते के पंजों के निशान मिले हैं? तो यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन हैं आपके, option A Harappa, option B Mohenjodaro और option C Chanhudaro and option D Lothal. तो दोस्तों यहाँ पर आपका जो क्वेश्चन नंबर वन का करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी चन्हूदड़ो। तो चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर टू, किस हड़प्पाकालीन स्थल से प्राप्त जार पर चोंच में मछली दबाए चिड़िया एवं पेड़ के नीचे खड़म्ब लोमड़ी का चित्रांकन मिलता है, जो पंचतंत्र के लोमड़ी की कहानी से सादृश्य है? तो यहाँ पर ऑप्शन हैं आपके हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, लोथल और रंगपुर। तो दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टू का करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी मोहनजोदड़ो। जी हाँ दोस्तों, हड़प्पाकालीन स्थल जिसके बारे में यहाँ क्वेश्चन में बात हो रही है वो स्थल मोहन सॉरी लोथल है। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू का correct answer option C Lothal होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर थ्री, स्वतंत्र योत्तर भारत में सबसे अधिक संख्या में हड़प्पा युगीन स्थलों की खोज किस प्रांत में हुई है? तो ऑप्शन है आपके option A Gujarat, option B Rajasthan, option C Punjab and option D उत्तर पश्चिमी उत्तर प्रदेश। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थ्री का आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए गुजरात। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर फोर, निम्न में से कौन सी फसल हड़प्पाकालीन लोगों द्वारा उत्पादित नहीं की जाती थी? निम्न में से कौन सी फसल हड़प्पाकालीन लोगों द्वारा उत्पादित नहीं की जाती थी? तो ऑप्शन है आपके ऑप्शन ए जौ, ऑप्शन बी दालें, ऑप्शन सी चावल एंड ऑप्शन डी गेहूं। तो आपको क्वेश्चन में बताना है कि निम्न में से कौन सी फसल हड़प्पाकालीन लोगों द्वारा उत्पादित नहीं की जाती थी। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी दालें। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर फाइव, हड़प्पाकालीन स्थलों में अभी तक किस धातु की प्राप्ति नहीं हुई है? ऑप्शन है आपके, ऑप्शन ए तांबा, ऑप्शन बी स्वर्ण, ऑप्शन सी चांदी एंड ऑप्शन डी लोहा। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का जो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन डी लोहा। तो किसी भी हड़प्पाकालीन स्थल से अभी तक लोहे की जो है वो प्राप्ति नहीं हुई है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फाइव का करेक्ट आंसर ऑप्शन डी लोहा। तो चलते हैं अभी हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर, तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर सिक्स, किस पशु के अवशेष सिंधु घाटी सभ्यता में प्राप्त नहीं हुए हैं? किस पशु के अवशेष सिंधु घाटी सभ्यता में प्राप्त नहीं हुए हैं? तो यहाँ पर आपका ऑप्शंस हैं, ऑप्शन ए शेर, ऑप्शन बी घोड़ा, ऑप्शन सी गाय एंड ऑप्शन डी हाथी। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्स का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए शेर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर सेवन, आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ है। आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ है। ऑप्शन है आपके, ऑप्शन ए वीर एवं योद्धा, ऑप्शन बी श्रेष्ठ या कुलीन, ऑप्शन सी है दोस्तों आपका यज्ञकर्ता या पुरोहित एंड ऑप्शन डी होगा आपका विद्वान। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन का जो करेक्ट आंसर है वो होगा ऑप्शन बी श्रेष्ठ या कुलीन। तो आर्य शब्द का जो शाब्दिक अर्थ है वो होता है श्रेष्ठ या कुलीन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर एट, प्रारंभिक आर्यों में प्रारंभिक आर्यों के बारे में निम्न कथनों में से कौन सा सही नहीं है? ऑप्शन है आपके, ऑप्शन ए वे संस्कृत बोलने वाले थे, ऑप्शन बी वे घुड़सवारी किया करते थे, ऑप्शन सी वे कई झुंडों में भारत पहुंचे एंड ऑप्शन डी वे मुख्यतः नगरों में निवास करते थे। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट आंसर है आपका ऑप्शन डी वे मुख्यतः नगरों में निवास करते थे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, इनमें से किस फसल का ज्ञान वैदिक काल के लोगों को नहीं था? इनमें से किस फसल का ज्ञान वैदिक काल के लोगों को नहीं था? ऑप्शन है आपके जौ, ऑप्शन बी गेहूं, ऑप्शन सी चावल एंड ऑप्शन डी तंबाकू। तो दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नाइन का जो करेक्ट आंसर है वो है तंबाकू। इनमें से जो पूछ रहा है क्वेश्चन में कि इनमें से किस फसल का ज्ञान वैदिक काल के लोगों को नहीं था, तो ये कौन सी फसल थी? तंबाकू।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन और आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन। तो क्वेश्चन है ये, उत्तर वैदिक काल के वेद विरोधी और ब्राह्मण विरोधी धार्मिक अध्याप अध्यापकों को किस नाम से जाना जाता था? ऑप्शन है आपके यजमान, ऑप्शन बी श्रमण, option C Atharvan and option D श्रेष्ठिन। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी श्रमण। तो दोस्तों ये थे हमारे आज की वीडियो के दस क्वेश्चंस। तो ये General Knowledge के दस क्वेश्चन आपको कैसे लगे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगर ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कर दिया करो दोस्तों। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दो दोस्तों और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लो। तो चलिए दोस्तों, THANX FOR WATCHING. कल फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।